गर्भावस्ता में कौन सव्यायाम करना सुरक्षित है। प्रेगनेंसी के दौरान आप स्विमिंग, वाकिंग, इंडोर साइकलिंग, माइल्ड, लाइट एरोबिक्स, एलिप्रिकल स्टेप एकसाइजर्स, स्ट्रेचिंग एकसाइजर्स, योगा के कुछ आसन और ब्रीधिंग एकसाइजर्स कर सकते हैं। अगर हम वाकिंग करें और क्या स्पीड से करें। तो आपको मॉडरिटली ब्रिस्क वाकिंग करती है। न थीरे और न बहुत तेज अगर आपको बहुत तेज की आदत है तो आप कर सकते हैं अगर आप पहले से ही प्रेगनेंसी से पहले कस्टमाइज थी पर अगर आप नई नई वॉकिंग शुरू कर रहे हैं तो आपको टारगेट क्या रखना है कि मैं हफ्ते में पांच दिन तो अगर हमें शुरू करना है तो हम 5-5 मिनट करके शुरू करते हैं तो पहले हफते हम 5 मिनट हर रोज चले दूसरे हफते 10 मिनट हर रोज चले ऐसे करते करते हम 6 हफते में 30 मिनट प्रती दिन कम से कम हफते में 5 दिन चल सकते इसका मत्तब यह है कि आप जब चलें तो आपक कि चलते वक्त आप बिना हाफी बिना सास भुलाए बाचीत भी कर सके comfortably अगर मेरे को aerobics करनी है या stretching exercises करनी है तो कौन सी करनी है वो exercises करनी है जिसमें कि आपकी back की अच्छे से stretching हो आपके हातों पेरों की stretching हो और pelvic floor exercises बहुत जरूरी है हास करकी आखरी के तीन महीने में pelvic floor exercises में squatting exercise और कीगल exercise जो पिशाब के रस्ते को टाइट करने की exercise है टाइट धेली टाइट धेली वो बहुत जरूरी है आप योगा expert से भी संपर्क कर सकते हैं और अपने fitness trainer से भी संपर्क कर सकते exercise आप पहले pregnancy के कर रहे थे नहीं कर रहे थे यह जानना जरूरी है यदि आप pregnancy से पहले exercise कर रहे थे तो आप जिस भी किसम की exercise कर रहे थे आपके शरीर को उस exercise को करने की आदत है आप वही exercise प्रेगनेंसी के पूरे नौ महीने कर सकती है पर अपने डॉक्टर से सला मश्वरा जरूर करिएगा हो सकता है कि डॉक्टर कहें कि हाँ आप यही exercise कर सकती हैं पर इसकी intensity इसकी strength कम कर लीजिए और moderation में याने नपातुला exercise करें यदि आप प्रेगनेंसी से पहले exercise नहीं कर रही थी बिल्कुल तो pregnancy में exercise करना शुरू करिए यह जरूरी है आपके हित में है तो हम कौन सी exercise कर सकते हैं सबसे पहले हमें वह exercise करनी है जो आपका शरी जिस चीज को adjust कर सके दूसरी बात हमको exercise अगर हम पहले नहीं कर रहे थे तो मैं अचानक से बहुत जादा intensity strength की exercise नहीं करनी धीरे धीरे बढ़ नहीं करना है